नमस्कार दोस्तो, स्वागत है सभी कास समाचार क्यारी में हर्याना वास्षियों के लिए बड़ी खबर है आपको बता दे कि हर्याना को केंदर सरकार ने तोफा दिया है दो नए स्कूल खोलने की मंजूरी दे कर जी हैं करनाल और रिवाडी में पहले से दो स्कूल चल रहे थे और अब दो नए स्कूल देने का फैसला केंदर सरकार ने लिया है आपको बता दे कि हर्याना के साथ साथ अब पंजाब और हमाचल परदेश को भी कंदर सरकार नहीं है तोफ़ाद दिया है एक एक सैनिक स्कूल खोला जाएगा यदि बात करें हरियाना पंजाब और हिमाचल प्रदेश थी तो तीनों राज्ये के मिलाकर आठ स्कूल हो जाएंगे ये उन 18 नहीं स्कूलों में शामिल है और आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इन सभी सैनिक स्कूलों को वित केंदर सरकार की ओर से दिया जाता है केंदर सरकार ने पहले NGO, ट्रस्टों, नेजी स्कूलों या राज्ये स्कूलों के साथ PPP मोड में सैनिक स्कूल सोसाइटी के साथ एक समझोता ग्यापन के बाद देशवर में सो में स्कूल शापित करने का पहल की मंजूरी की थी इसी मोड के तैथ हरियाना, पंजाब और हिमाचल परदेश में ये संचालित किये जाएंगे आपको बता दे कि केंदर सरकार द्वारा ये हरियाना को तोफ़ा दिया गया है जिसमें दो ने स्कूल यानि सैनिक स्कूल यहां खोले जाएंगे और साथ ही में पंजाब और हिमाचल परदेश में भी स्कूलों को देने की बात कही जा रही है जी हाँ बड़ी ख़बर है हरियाना को केंदर सरकार की तरफ से यह तोफ़ा दिया गया है आप भी कमेंट बोक्स में अवश्य है अपनी राय दे और कमेंट बोक्स में अपने विचार रखें कि हरियाना को सैनिक स्कूल के लावा और भी जिस तरह की जरूते हैं ताकि हरियाना प्रदेश के लिए आने वाली सभी गोशनाओं में हरियाना वे केल्द सरकार के अधिकारी तो यह वीडियो देखेंगे कि हमाना प्रदेश के लिएक स्वार रखेंगे लिएर रखेंगे रखेंगे विएपस्ट का जरूय वीडियों के भीयों के लिए घे खिए गछाइब़ और भी प्रिएपस्ट का ड़ते हैं